Hello friends, welcome to my channel pregnancy care with Megha. जो प्रेग्नेंट लेडीज़ होती हैं सर्दियों में वो अपना ख्याल कैसे रखें, सर्दियों में प्रेग्नेंट महिला हेल्दी कैसे रहें, तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम कुछ इसी टॉपिक पर बात करेंगे। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। दोस्तों मौसम में बदलाव होने के साथ प्रेग्नेंट महिला को अपनी केयर करने के तरीके में भी बदलाव करना शुरू कर देना चाहिए, क्योंकि मौसम के बदलाव के साथ साथ खान पान, रहन सहन में बदलाव करना बहुत ही ज़रूरी होता है ताकि आपको स्वस्थ रहने में मदद मिल सके। तो गर्भवती महिला को सर्दियों में हेल्दी रहने के लिए क्या-क्या करना चाहिए, बात करते हैं इस बारे में। सबसे पहले जो आपको करना है वो है हेल्दी डाइट। गर्भावस्था के दौरान स्वस्थ और हेल्दी रहने के लिए खान पान का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी होता है। ऐसे में सर्दियों में महिला को अपने खान पान में बदलाव करने के साथ अपनी डाइट को समय से लेना चाहिए। इसके अलावा आपको ज़्यादा तला हुआ जंक फूड खाने से भी बचना चाहिए। सर्दी के मौसम में हेल्दी रहने के लिए आपको ड्राई फ्रूट्स, केसर, दूध, हरी सब्जियां, गाजर, नींबू आदि का भरपूर सेवन करना चाहिए। गर्म कपड़े पहने। प्रेग्नेंट महिला को सर्दी के मौसम में हेल्दी रहने के लिए अपने पहनावे का भी बहुत अच्छे से ध्यान रखना चाहिए। जैसा कि आपको गर्म कपड़े पहनने चाहिए, टोपी, जुराबे, शॉल, जैकेट आदि आपको पहनकर ही रखना चाहिए। तीसरा है कि थोड़ी देर आपको धूप में ज़रूर बैठना चाहिए। सर्दी के मौसम में हेल्दी रहने के लिए आपको थोड़ी देर धूप में भी रहना चाहिए। धूप में रहने से आप एक तो ठंड से बचेंगी, विटामिन डी आपको मिलेगा, लेकिन आपको ध्यान क्या रखना है, ज़्यादा समय के लिए भी धूप में नहीं बैठें और धूप में से जाकर तुरंत पानी नहीं पीना है। हाइड्रेट रखें। सर्दी के मौसम में पानी पीने की इच्छा कम ही होती है, जिसके कारण बॉडी में पानी की कमी हो जाती है और तरह-तरह के शारीरिक परेशानी होने का भी खतरा रहता है। खासकर गर्भवती महिला को ज़्यादा परेशानी हो सकती है। ऐसे में सर्दी में आपको इस बात का ध्यान रखना है कि पानी और अन्य लिक्विड भी आपको भरपूर मात्रा में लेने हैं ताकि आप हाइड्रेट रहें और आपके बच्चे और आपके स्वास्थ्य को स्वस्थ रखने रहने में मदद मिल सके। दोस्तों ठंडे पानी से भी नहाने से बचना चाहिए। सर्दी के मौसम में भूल कर भी ठंडे पानी से आपको नहीं नहाना है, क्योंकि इसके कारण ठंड लगना, सर्दी, जुकाम, बुखार का खतरा काफ़ी हद तक बढ़ सकता है। इसके अलावा ये भी ध्यान रखें कि बहुत ज़्यादा गर्म पानी से भी नहीं नहाना है, क्योंकि इसके कारण आपको मिसकैरेज होने का खतरा हो सकता है। ऐसे में आपको गुनगुने पानी का ही इस्तेमाल करना है नहाने के लिए, जिससे न तो आपके गर्भपात का खतरा हो और ना ही ठंड के कारण महिला को कोई दिक्कत हो। साफ सफाई का बहुत अधिक ध्यान रखें।
देखिए, ठंड के मौसम में नहाने का मन नहीं करता है या कई बार आप एक ही कपड़े को एक से ज़्यादा दिन तक पहनते हैं, लेकिन यदि आप प्रेग्नेंट हैं तो आपको ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है, क्योंकि साफ़ सफाई का ध्यान न रखने के कारण आपको इन्फेक्शन होने का ख़तरा भी हो सकता है। ऐसे में हेल्दी रहने के लिए आपको रोज़ाना नहाना है, शरीर की भी सफाई करनी है और कपड़ों की भी बहुत ही अच्छे से सफाई करनी है। मसाज करें। सर्दी के मौसम में आपको हाथों पैरों की मसाज करनी चाहिए, क्योंकि मसाज करने से स्किन अच्छी रहती है, साथ ही आपके शरीर में गर्माहट भी रहती है, जिससे ठंड के कारण होने वाली परेशानियों से आप बचे रहने में मदद मिलती है आपको, आप हेल्दी रहेंगे और आपको बहुत ज़्यादा खिंचाव भी महसूस नहीं होगा। थोड़ा व्यायाम भी बहुत ज़रूरी होता है। सर्दी के मौसम में हेल्दी रहने के लिए आपको थोड़ा व्यायाम भी करना चाहिए, क्योंकि व्यायाम करने से शरीर में गर्माहट बने रहने में मदद मिलती है। आप चाहे तो योगासन भी कर सकती हैं, लेकिन आप इस बात का ध्यान रखिए कि ऐसा कोई भी काम नहीं करें जिससे आपके बच्चे को दिक्कत हो। जितना हो सके आप घर में रहें। देखिए, प्रेगनेंसी के दौरान आपकी इम्यूनिटी काफ़ी कमज़ोर हो जाती है, जिस कारण आपको सर्दी होने वा सर्दी में होने वाली परेशानियां जैसे कि सर्दी, खांसी, ठंड लगना आदि होने का खतरा बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। साथ ही घर से बाहर जाने पर यदि आपको कोई संक्रमित या इन्फेक्टेड व्यक्ति मिल जाता है तो इस वजह से आपकी कंडीशन और क्रिटिकल हो सकती है। तो ऐसे में आप जितना हो सके घर पर ही रहें। स्किन care का भी ध्यान रखें। देखिए, सर्दी के मौसम में स्किन से जुड़ी बहुत सारी परेशानियां होने लगती हैं, जैसे कि रूखापन, सूखी हो जाना, ये सारी दिक्कतें हो जाती हैं। ऐसे में विंटर में आप क्या करें कि आप अपनी स्किन को ज़्यादा से ज़्यादा मॉइस्चराइज रखें, क्रीम, ऑयल किसी भी चीज़ का इस्तेमाल आप कर सकती हैं। भरपूर आराम करें। प्रेगनेंसी के दौरान आपको आराम करना चाहिए ताकि आप स्वस्थ रहें। ऐसे में सर्दी के कारण होने वाली परेशानियों से बचे रहने में भी आपको काफ़ी मदद मिल सकती है। तो दोस्तों, अगर आप सर्दी के मौसम में इन बातों का ध्यान रखेंगे तो आपके और आपके बच्चे को कोई भी परेशानी नहीं होगी। उम्मीद करती हूँ आज का ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। Thank you for watching pregnancy care with Megha. Thank you. नमस्कार।